अयोध्या में रोजाना देश भर से करीब दो लाख भक्त रामलला के दर्शन करने पहुंच रहे हैं। ऐसे में लोगों को खाने पीने की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए देशी विदेशी कंपनियों के आउटलेट्स खुल रहे हैं। देशी व्यंजन के अलावा पिज्जा पास्ता की दुकानें भी अयोध्या में खुल रही है। इसी कड़ी में केएफसी भी यहाँ अपना आउटलेट खोलना चाहता है। आपको बता दें, तेईस जनवरी से यहाँ देश भर से आने वाले भक्तों की संख्या पांच लाख तक पहुंच गई थी। तब से अयोध्या में भारी संख्या में राम भक्त अपने आराध्य के दर्शन करने पहुंच रहे हैं। यही वजह है कि यहाँ कई मल्टीनेशनल ब्रांड अपना आउटलेट खोलना चाहते हैं। गौरतलब है कि 15 किलोमीटर के दायरे में राम मंदिर से जुड़ी पावन जगहों पर मांसाहारी और शराब की बिक्री पर बैन लगाया गया है। अयोध्या में रोजाना औसतन दो लाख श्रद्धालु दर्शन करने पहुंच रहे हैं। लिहाजा यहाँ बड़ी संख्या में होटल, रेस्टोरेंट का कारोबार भी तेजी से बढ़ रहा है। देशी व्यंजन के साथ पिज्जा, पास्ता की दुकानें भी यहाँ काफी संख्या में खुल रही है। इस मामले में अयोध्या के डीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि केएफसी समेत जितने भी ब्रांड है वे अयोध्या में अपना आउटलेट खोल सकते हैं, उनका स्वागत है। मगर अयोध्या का वह क्षेत्र जहां नॉनवेज और शराब के परोसने और बिक्री पर प्रतिबंध है, वहां अपने आउटलेट खोलते हैं तो उनको अपने मेन्यू में बदलाव करना होगा। वहीं डीएम नीतीश कुमार ने कहा कि अयोध्या के प्रतिबंधित इलाके में केएफसी नॉनवेज आइटम सर्व नहीं कर सकेगा। अयोध्या के बाकी क्षेत्र में आउटलेट खोलने पर कोई प्रतिबंध नहीं है, वहां वह अपने मांसाहारी उत्पाद भी बेच सकते हैं। बताते चले कि अमेरिकी केएफसी अपने चिकन के लिए जानी जाती है, मगर यदि उसे अयोध्या में अपने आउटलेट खोलने हैं तो यहाँ की शाकाहारी नीति का पालन करना होगा।